कि हलो गाईज वेलकम बक्तुआ माय चानल तो हम सभी के पास Android फोन होता है और उस पर जो भी कीबोर्ड होता है उसमें कीबोड तो उसका चोभी थीम होता है वह डिफॉल्ट सेट होता है बहुत ही सिंपल बेशिक सा सबता हुए जैसे वाइट सिंपल होता है उसका थीम , तो आज मैं आपको बताएं हूं कि आप अपने फोन के कीबॉड को कैसे इट्रेक्टिव बना सकते हैं , आप कीबोड में अपनी फोटो यापल या कोई भी चीज की फोटो dependent आप रट कर सकते हैं किसी भी चीज की और अपने लिए dépआ पर आप सेथे और शरक्तेफ बना सकते हैं तो चलिए बीना किसी दिरी कि सेटिंग के आइकन पर जाने के बार सेटिंग ओपन करने के बार यहां पर आपको बहुत से आपको सो जाएंगे तो यहां पर आपको सेकंड थर्ड नंबर पर एक आपको आपको आप्सेंस होगा थीम का ओप्शन वहां आपको सिंप्ली चले आना है हम आप किंप यहाँ आपको बहुत से आपको कलर्ज हो जाएंगे एंगे लेकिन मैं आपको बताने वालो कि आप अपनी फोटो याफ पर कोई भी चीज की फोट आप कैसे लगा सकते हैं कहरे क душ cathedral और ही प्लाइकन पर अने मायर थीम पर वहाँ जाने के बाद आपकी यहां पर गैलरी फाइल मेंजर ओपन हो जाएगी तो यहां पर आपको जो भी फोटो अच्छी लगती है अपनी वह फोटो सेलेक्ट कर ले जैसे मैं यहां पर यह फोटो सेलेक्ट कर लेता हूँ कार की फोटो सेलेक्ट कर देता हूं यहां पे मैं next पे क्लिक कर देता हूं simply यहां मैं next पे क्लिक कर दूँगा तो अब यहां पे आप देख सकते हैं adjust brightness तो यहां पे brightness को भी आप high और low कर सकते हैं तो यहां पे मैंने high कर दिया है और यहां पर done पर आप click कर देंगे तो यहां पर आपको keywords का आपको option यहां पर आपको apply कर देना है simply apply कर देंगे तो यहां पर यह आपका जो keyboard पर फोटो वो done हो चुका है अब मैं आपको दिखा देता हूं अब जैसे मैं यहां पर न को दिखा लेता हूँ आप देख सकते हैं कि Just One Second मैं आपको थ्वाप brightness में करका दिखा लेता हूँ तो यहां पर आप भ़़टיचस कते हैं कि यहां पर मेरे कीबोट पर मैस कार की ठी फॉर्ट इंट्रेस्टिंग लग रहा है तो आप ऐसे ही अपने कीबोड का अप अट्रेक्टिव बना सकते हैं तो यही थी आज की वीडियो तो आई होप आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो अगर अच्छी लेगी तो प्लीज वीडियो को लाइक जो करें चैनल को सब्सक्राइब ज़र करें थैंक यू सो मच